श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। बारह तारीख को दीपावली है। दीपावली की रात्रि में माँ लक्ष्मी की sadhna करनी चाहिए। आज मैं आपको अष्टलक्ष्मी में महालक्ष्मी की sadhna बताऊंगा। जैसे भगवती Kali की sadhna करने से जो दस महाविद्या है सबकी sadhna पूर्ण मानी जाती है या विद्याएं आती हैं। जैसे विष्णु की sadhna करने से दस अवतार का जो पूरा sadhna है उसको पूर्ण माना जाता है। जैसे इंद्र की sadhna करने से दस दिक्पालों की sadhna को पूर्ण माना जाता है, ठीक है। जैसे आदित्य की sadhna करने से नवग्रह की सारी साधनाओं को पूर्ण माना जाता है। उसी तरीके से जब आप महालक्ष्मी की sadhna करते हैं तो आपका जो है अष्टलक्ष्मी का जो sadhna है उसको पूर्ण माना जाता है, पूर्ण माना जाता है। आप एक एक करके अष्टलक्ष्मी की sadhna भले कर सकते हैं, लेकिन आपने अगर महालक्ष्मी की sadhna कर ली तो वो पर्याप्त है। अष्टलक्ष्मी में कौन कौन आती है? कमला लक्ष्मी आती है, सत्य लक्ष्मी आती है, भोग लक्ष्मी आती है, योग लक्ष्मी आती है, आद्य लक्ष्मी आती है, विद्या लक्ष्मी आती है, सौभाग्य लक्ष्मी आती है और अमृता लक्ष्मी आती है। तो आज जो आपको मैं sadhna बताने जा रहा हूं उसमें अष्टलक्ष्मी का हम यंत्र बनाएंगे और यंत्र बनाने के बाद उनकी sadhna करेंगे दीपावली की रात्रि में, ठीक है। तो अष्टलक्ष्मी का जो पूर्ण यंत्र है वो बहुत बड़ा और बहुत ही विस्तृत यंत्र होता है। उसमें कई आयाम होते हैं। जैसे अष्टलक्ष्मी के अष्टदल के अलावा उसमें अष्ट Bhairava की स्थापना होती है, भगवती के सारे रूपों की स्थापना होती है, दस दिक्पालों की स्थापना होती है। तो एक आम व्यक्ति जो गृहस्थ है, जो कम पूजा करता है, जो साधक नहीं है, वो अगर इसको बनाएगा तो त्रुटि होना बहुत ही लाजमी हो जाता है। इसीलिए हम जो है पूर्ण यंत्र को ना बना के जो अष्टलक्ष्मी का मूल यंत्र है वो आपको बता रहे हैं, ठीक है। अभी आपके स्क्रीन पे अष्टलक्ष्मी का यंत्र दिखाई देगा। इस यंत्र को भोजपत्र से अनार का जो डंठल होता है उससे एक कलम बनाएंगे, ठीक है, और केसर और अष्टगंध मिला करके एक इंक बनाएंगे, दवात बनाएंगे और उससे इस यंत्र को बनाएंगे। ये यंत्र जब बनेगा तो पहले ये वृत्त बनेगा। वृत्त जब आप खींचेंगे तो उसको क्लॉकवाइज खींचेंगे और उसके बाद जो ऊपर की पंखुड़ियां हैं उसको लेफ्ट टू राइट आप बनाएंगे, ठीक है।
उसके बाद हर पेटल में आप देखिएगा कि एक एक जो है नाम लिखा हुआ है भगवती का, तो वो एक एक करके बाएं हाथ से शुरू करेंगे और दाहिने तक, मतलब अमृता लक्ष्मी से शुरू करेंगे और कमला लक्ष्मी तक जो है हम नाम लिखेंगे इस क्रम में, ठीक है। बीच में जहां पर अष्ट लक्ष्मी लिखा हुआ है वहां हम क्या करेंगे, लिखेंगे गुरु, ठीक है, फिर परम गुरु, ठीक है, फिर परापर गुरु, फिर परमेष्ठी गुरु और सबसे नीचे लिखेंगे महालक्ष्मी, ठीक है। तो इस तरीके से ये यंत्र तैयार होगा। जो बीच में अष्टलक्ष्मी लिखा हुआ है उसके जगह गुरु, परम गुरु, परापर गुरु, परमेष्ठ गुरु और सबसे नीचे में महालक्ष्मी, ऐसा लिख करके यंत्र को तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो भोजपत्र पे ये यंत्र सबसे पहला काम है तैयार किया। उसके अलावा पूजा में आपको क्या क्या सामान लगेगा, थोड़ा विस्तृत है तो ध्यान रखेंगे। इसमें हम एक कलश बैठाएंगे मिट्टी का, ठीक। इस कलश में जो है जल, पान, सुपारी, एक सिक्का, ठीक है, आम का जो पल्लव होता है मतलब पांच या सात का वो, और उसके बाद जो है आप जहां से भी पूजा का सामान लेते हैं वहां पे नवरत्न की पुड़िया मिलती है वो ले लीजिएगा, औषधि की पुड़िया मिलती है वो ले लीजिएगा, और मिट्टी का जो सप्त सात तरह की मिट्टी मिला हुआ पुड़िया होता है वो मिलता है। तो ये तीनों पुड़िया इसमें डाल के इसके ऊपर से ढक्कन बंद कर देंगे। एक नारियल इसके ऊपर रखेंगे, ऐसा कभी नहीं रखेंगे कि नारियल का पूंछ जो है हवा में हो, वो जो मुख होता है नारियल का वो हमेशा आपके तरफ होना चाहिए। उसके बाद इस इस पर जो है एक लाल कपड़ा लपेट देंगे, पानी तो रहेगा ही, ठीक है। तो कलश आपका तैयार हो गया। एक चौकी रखेंगे, चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएंगे, उसके ऊपर इस यंत्र को रखेंगे, ठीक है। अपने दाहिने तरफ जो है या फिर बिल्कुल चौकी के मध्य में आपके सामने इस कलश को स्थापित करेंगे। नीचे में थोड़ा सा चावल डालेंगे, ठीक है, पीला लाल रंग करके चावल रखिएगा, उसके ऊपर इस कलश को स्थापित कर दीजिएगा। अपने दाहिने ओर घी का एक दीपक जलाएंगे, ठीक है, और धूप जलाएंगे। बाईं ओर निवेदन, जो भी नवेद आप चढ़ाएंगे, फल फूल मिठाई जो चढ़ाना है वो आप चढ़ाइएगा, ठीक है। यंत्र के चारों कोने और मध्य में जो है रोली से जो है आप तिलक करेंगे, ठीक। और एक पुष्प जो है भगवती को आप इस यंत्र पर चढ़ा देंगे, ठीक है। फिर गेंदा फूल अगर मिले तो अच्छा होता है, गेंदा फूल और लाल रंगा हुआ चावल दोनों एक कटोरे में ले लेंगे और इस यंत्र की पूजा करेंगे।
बाएं से दाएं की तरफ, ठीक है। तो पहला मंत्र जो होता है, जैसे हाथ में लिया और उसके बाद छींटते गए यंत्र पे, तो ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं आद्य लक्ष्मी नमः, आद्य लक्ष्मी आवाहनयामि स्थापयामि, ठीक है। फिर दूसरा ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं विद्या लक्ष्मी नमः, विद्या लक्ष्मी आवाहन आवाहनयामि स्थापयामि। तीसरा सौभाग्य लक्ष्मी, चौथा अमृता लक्ष्मी, पांचवा कमला लक्ष्मी, उसके बाद सत्य लक्ष्मी, उसके बाद भोग लक्ष्मी और उसके बाद योग लक्ष्मी। जो बीज अक्षर है और अंत अंत में जो भी लिखा हुआ है वो एक सा रहेगा, ठीक है। सिर्फ जहां पे आद्य लक्ष्मी नमः बोला वहां विद्या लक्ष्मी हो जाएगा, फिर सौभाग्य लक्ष्मी हो जाएगा, फिर अमृता लक्ष्मी हो जाएगा। ये नाम आपको इसमें मिल जाएगा, ये जो यंत्र बना है उसमें मिल जाएगा। और नमः के बाद आद्य लक्ष्मी आवाहन यामी स्थापयामी, विद्या लक्ष्मी आवाहन यामी स्थापयामी, सौभाग्य लक्ष्मी आवाहन आवाहन यामी स्थापयामी, वो जो नाम है ये बदलता जाएगा, ठीक है। तो यंत्र पर जो है भगवती का आवाहन हो जाएगा, ठीक। दीपक जला लिया, उसके बाद नवेद चढ़ा दिया, जो भी चढ़ाना है। अब जैसे आपको नवेद चढ़ाना, तो नवेद कैसे चढ़ता है, तो नवेद पर एक तुलसी का पत्ता रख करके और जल से छींटा मार देंगे, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूं कि ये जो आप घर में पूजा करते हैं उस क्रम में आप लोग आत्मशुद्धि और आचमनी करते होंगे। आत्मशुद्धि और आचमनी और आसन, तीन मंत्र जो है आप कहीं से भी किसी भी पुस्तक से प्राप्त कर सकते हैं। आत्मशुद्धि ऐसे ओम अपवित्रो पवित्रो वा सर्वस्थान गतोपि वा, इस मंत्र से किया जाता है, ठीक है। आचमनी ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः बोल करके आचमनी करते हैं, ठीक है। आचमनी जब करते हैं तो उसको अपने हथेली के नीचे भाग से जो है उस जल को पीते हैं। बाएं हाथ से हाथ में जल लेंगे और दाहिने हाथ से उसको पिएंगे, ठीक है। उसके बाद ओम गोविंदाय नमः करके मुंह को साफ करते हैं जल लेके थोड़ा सा, और हाथ को फिर आ, साफ करते हैं ओम ऋषिकेशाय नमः बोल करके। पृथ्वी त्वया धृता लोका देवी त्वं विष्णुना धृता त्वं च धारय माम नित्यम पवित्रम कुरु चासनम, ऐसा बोल करके आसन को शुद्ध करते हैं। ओम रक्ष रक्ष पवित्र वज्र भूमि हुम फट, ऐसा बोल करके जमीन को पवित्र करते हैं, ठीक है। ये यंत्र बैठाने से पहले का विधान है, ठीक है। ये जनरल चीजें हैं, इसीलिए मैंने स्किप किया, लेकिन फिर सोचा आप लोगों को बता दूं। उसके बाद गुरु पंक्ति प्रणाम होता है। बाएं कान की तरफ हाथ को प्रणाम की मुद्रा में रख करके ओम श्री गुरुभ्यो नमः, ओम श्री परम गुरुभ्यो नमः, ओम श्री परापर गुरुभ्यो नमः, ओम श्री परमेष्टि गुरुभ्यो नमः। बाएं कान की तरफ ले जाएंगे हाथ को, फिर प्रणाम करेंगे और बोलेंगे ओम श्री गणेशाय नमः।
पीछे की तरफ हाथ को ले जाएंगे, फिर बोलेंगे ओम श्री क्षेत्रपालाय नमः। जमीन को स्पर्श करेंगे, ओम श्री कुर्माय नमः। आकाश की तरफ हाथ जोड़ेंगे, ओम श्री अनंताय नमः। फिर जो यंत्र उसके तरफ हाथ जोड़ेंगे और बोलेंगे ओम भगवती श्री महालक्ष्मी नमः। ठीक है, इतना करने के बाद जो पहले क्रम बताया है आपको, यंत्र को स्थापित करके यंत्र की पूजा करेंगे। यंत्र आप पहले ही बना लेंगे, पूजा पर बैठ के मत बनाइएगा, ठीक है। इसके बाद हाथ में थोड़ा सा जल लेंगे और उसके बाद विनियोग करेंगे। <clears throat> संकल्प, ओम अस्य श्री अष्टलक्ष्मी मंत्रस्य हिरण्यगर्भ ऋषि अनुष्टुप छंदः श्री Mahakali महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिणी महालक्ष्मी देवता ऐंग बीजम ह्रीं शक्ति क्लीं कीलम सर्वकार सिद्ध्यार्थम विनियोग, और बोल करके जल को गिरा देंगे। ठीक है, इसके बाद जो पूर्ण विधान करना चाहते हैं वो सुने, नहीं तो फिर आप सीधे जो मैं अंत में मूल मंत्र बोलूंगा उसका इक्कीस माला जाप कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा ऋषि न्यास। ठीक है, तो ओम हिरण्यगर्भ ऋषये नमः शिरसि, ये तो हमने पहले भी सिखाया कि सर का स्पर्श होता है। फिर अनुष्टुप छंदन से नमः मुखे, श्री Mahakali महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिण्य देवताभ्यो नमः हृदय न्यासम, ऐंग बीजाय नमः गुह्ये, ह्रीं शक्तये नमः पादयो, क्लीं कीलाय नमः नाभौ, श्री Mahakali महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिणी देवताभ्यो नमः सर्वांगे न्यासम, मतलब सर से लेकर के पैर तक हम जो है स्पर्श करेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर ओम सिद्ध लक्ष्मी नमः अंगुष्ठाभ्याम नमः, अब हाथों का स्पर्श करेंगे। ओम विष्णु तेजसे नमः तर्जनीभ्याम नमः। ठीक है, ओम अमृतानंदने मध्यभ्याम नमः, ओम दैत्यमर्दनी अनामिकाभ्याम नमः, ओम तेजः प्रकाशन्ये कनिष्ठकाभ्याम नमः, ओम श्री Mahakali महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिणी देवताभ्यः करतल कर पृष्ठाभ्याम नमः। इसका मैं विधान इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि बहुत सारे वीडियो में मैंने बना बता रखा है। फिर हृदय न्यास करेंगे हम। ओम सिद्ध लक्ष्मी हृदयाय नमः, ओम विष्णु तेजसे नमः शीर्षे स्वाहा, ओम अमृतानंदनय शिखाय वसटः, ओम दैत्यमर्दनी कवचाय हुम, ओम तेजः प्रकाशन्ये नेत्राय वसौट, ओम श्री Mahakali महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिणी देवताभ्यः सर्वांगन्यासम। देखिए इसमें क्या है कि आप जो है जो जो मैं अंग बोल रहा हूं बस उसका स्पर्श करते जाना है। ठीक है, तो सिर्फ इसमें एक जगह पर ट्रिक है कि जहां पर नेत्र का स्पर्श करना बोल, बोला जाता है वहां पे बाएं दाहिने और जो त्रिनेत्र है तीनों का स्पर्श करना है। बाकी जिस क्रम में लिखा हुआ है उसी क्रम में आपको जाते जाना है। ठीक है, इसके बाद जो है हम माला को उठाएंगे और माला को शुद्ध करेंगे, ठीक है। तो माला को शुद्ध कैसे करते हैं? माला प्रार्थना जो है ओम माम माले महामाय सर्वशक्ति स्वरूपिण्ये, उस मंत्र से माला को जो है हम लोग शुद्ध करेंगे। उसके बाद ओम अविघ्न कुरु माले, ये जो मंत्र है, ये दोनों दुर्गा सप्तशती का मंत्र है, इन दोनों मंत्रों से जो है माला को शुद्ध करेंगे, ठीक। उसके बाद जो मूल मंत्र है, मैं तीन बार बोलूंगा, ध्यान से सुनिएगा और उसका जाप करिएगा। मंत्र है ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। फिर से सुनिए, ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इसका इक्कीस माला आप जाप करेंगे, ठीक है। और रोज के पूजा में फिर कम से कम एक माला इसका जाप करेंगे। जाप जो है स्फटिक की माला से भी हो सकती है और कमल गट्टे की माला से भी हो सकती है। जब एक बार पूजा कर लेंगे तो भगवती के तरफ माला को आप अपने बाएं हाथ से बढ़ाएंगे और बोलेंगे ओम त्वाम माले सर्वदेवानाम प्रीतिदा शुभदा भवः शिवम कुर्वश्य में भद्रे यशोवीर्यम च सर्वदा। इतना बोल करके जो माला है वो जाप माला का अगर आपके पास थैली है तो उसमें डाल करके और जो यंत्र है उसके ऊपर रख देंगे, बोलेंगे ओम ह्रीं सिद्धये नमः। इतना करने से वो पूजा आपका पूर्ण हो जाएगा, ठीक है। कोशिश करेंगे कि दिवाली की रात्रि में जो घी का दीपक आपने जलाया है वो रात्रि तक, जब तक सूर्योदय नहीं होता है तब तक वो दीपक अखंड रहे। सुबह में इस यंत्र को उठा लेना है, चाहे तो इसको फ्रेम करवा करके आप अपने व्यापार स्थान पर लगा लीजिए या फिर इसको मोड़ करके अपनी तिजोरी में रख लीजिए। तीसरा ये है कि आप इसको धारण भी कर सकते हैं, लेकिन शौच आदि जब भी हो तो इसको खोल करके रख दीजिएगा, कभी भी किसी मृत शरीर में या नवजात शिशु में इसका स्पर्श ना हो। इसका जो पूर्ण यंत्र होता है, ऐसे पूर्ण यंत्रों की सिद्धि इस बार जो हमारा दीपावली पूजन होगा उसमें किया जाएगा। जिसको भी चाहिए होगा वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। महालक्ष्मी आप लोगों को अनंत धन और वैभव दे, रांची वाले Bhairava बाबा आप लोगों को अनंत पराक्रम दे, ऐसी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश, Alakh Aadesh.